pakistan और england के बीच 3 मैचों की सीरीज का दूसरा T20 मुकाबला 18 जुलाई को लीड्स के हेडिंग्ले में खेला गया। pakistan को इस मैच में 43 रनों से हार का सामना करना पड़ा। england ने दरअसल पहले बल्लेबाजी का न्योता मिलने के बाद 19.5 ओवरों में ऑल आउट होने से पहले 200 रन बना डाले। सीरीज के पहले T20 में सेंचुरी लगाने वाले लियाम लिविंगस्टोन ने इस मैच में भी ताबड़तोड़ बल्लेबाजी की। लिविंगस्टोन ने 23 गेंदों पर 38 रनों की पारी खेली और इस दौरान 3 शानदार छक्के भी लगाए। इनमें से 2 छक्के तो उन्होंने pakistan के तेज गेंदबाज हरीश रऊफ की गेंद पर मारे। एक छक्का इतना खतरनाक था कि गेंद स्टेडियम के बाहर ही चली गई। england cricket ने इसका वीडियो भी ट्वीट किया। लिविंगस्टोन के इस छक्के की खूब चर्चा हो रही है। इसके कुछ लोग T20 अंतर्राष्ट्रीय का सबसे बड़ा छक्का भी बता रहे हैं। england की कप्तानी इस मैच में jos buttler ने की। ऑइन मॉर्गन इस मैच में नहीं खेल रहे थे। बटलर ने 39 गेंदों पर 59 रनों की पारी खेली। मोइन अली ने 16 गेंदों पर 36 रनों की ताबड़तोड़ पारी खेली। england की ओर से बटलर, मोइन और लिविंगस्टोन ने ही सबसे ज्यादा रनों का योगदान दिया। इन तीनों के अलावा कोई बल्लेबाज 20 रनों के स्कोर तक भी नहीं पहुंच सका। हरीश रऊफ ने pakistan की ओर से 2 विकेट लिए, लेकिन 48 रन भी खर्च कर डाले। जवाब में pakistan ने 20 ओवरों में 9 विकेट पर 155 रन ही बना पाए। साकिब महमूद ने 3 जबकि मोइन अली ने 2 विकेट लिए। इस जीत के साथ england ने सीरीज 1-1 से बराबर कर ली। बड़ी बात यह है कि जिस तरीके का छक्का लियाम लिविंगस्टोन ने मारा है वो काफी जानदार था। ANP news room की रिपोर्ट।